नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूटयूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करते हैं हिंदी साहित्य से जुड़ा हुआ एक इम्पोर्टेंट चैप्टर है। यहाँ से दोस्तों अगर हिंदी किसी भी परीक्षा में आती है तो एक क्वेश्चन यहाँ से ज़रूर उठ के आता है, ठीक है। तो यहाँ से किस तरह के क्वेश्चन आते हैं थोड़ा सा हम देख लेते हैं। पहले आप देख लीजिए किस तरह के क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो क्वेश्चन बनते हैं वो बनते हैं प्रथम वाले, यानी कि हिंदी में जो काम सर्वप्रथम हुआ है, ठीक है, यानी हिंदी जगत में जो काम सर्वप्रथम और सर्वप्रथम लोगों ने किया है, तो यहाँ से इस तरह का एक क्वेश्चन बन जाता है। ये उस तरह का चैप्टर है, यहाँ लोगों का ध्यान कम जाता है, है ना, तो और क्वेश्चन यहाँ से निश्चित रूप से पूछा जाता है। तो इस बहुत आसान है, मतलब अगर आप इसे एक बार देख लेते हैं तो फटाफट से आप क्वेश्चन को एग्जाम में लगा पाएंगे, ठीक है। चाहे वो बीएड की परीक्षा हो, यूजीसी नेट हो, यूपी पुलिस हो, लेखपाल हो, या फिर कोई सी भी परीक्षा हो जहाँ से हिंदी पूछी जाती है, वहाँ से एक क्वेश्चन इससे ज़रूर पूछा जाता है। तो इस चैप्टर को आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। पाँच मिनट का वीडियो दोस्तों, आप फटाफट से इसको देख लीजिए। चलिए शुरू करते हैं किस तरह के क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं। पहला क्वेश्चन है, अपभ्रंश के प्रथम कवि हैं। तो अपभ्रंश के प्रथम जो कवि हैं वो स्वयंभू हैं। देखिए अपभ्रंश एक भाषा थी, भाषा थी नहीं मतलब है। देखिए क्रम क्या है, पहले हमने जब इससे पहले भाषा वाला वीडियो डाला हुआ है, यदि आपने वो नहीं देखा तो आई बटन में लिंक मिल जाएगा या फिर आप डिस्क्रिप्शन में भी जाके उसे देख सकते हैं। वहाँ से हमने बताया था कि इनका क्रम किस तरह से है, ठीक है, थोड़ा आपको आइडिया भी होगा इस तरह का। देखिए पहले जो भाषा थी वो संस्कृत थी, है ना। संस्कृत से जो अपभ्रंश हुई थी भाषा वो हो गई थी पाली, है ना। पाली के बाद जो आई थी वो प्राकृत आ गई थी, है ना। प्राकृत के बाद जो आई थी वो अपभ्रंश आई थी, अपभ्रंश के बाद हिंदी निकली है, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्रम याद रखना है। तो अपभ्रंश भाषा का प्रथम कवि पूछना चाह रहा है, ये तो कौन है, स्वयंभू है, ये आपको याद रखना है दोस्तों। अगला देखते हैं, हिंदी के प्रथम कवि हैं। तो हिंदी के जो प्रथम कवि थे, हिंदी भाषा के प्रथम कवि, अभी पूछा था अपभ्रंश भाषा के प्रथम कवि, अब पूछ रहा है कि हिंदी भाषा के प्रथम कवि, तो यहाँ आप बिल्कुल क्लियर रहिएगा। तो हिंदी भाषा के जो प्रथम कवि हैं वो हैं सरहपा, ठीक है। हिंदी में चौपाई दोहा का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, तो ये भी किसने किया था, सरहपा ने ही किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी की प्रथम रचना। तो हिंदी की जो प्रथम रचना है दोस्तों वो है श्रावकाचार। श्रावकाचार जो लिखी गई थी वो देवसेन ने लिखी थी, है ना, ये देवसेन द्वारा लिखित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हिंदी साहित्य की प्रथम रचना। तो हिंदी साहित्य की प्रथम रचना जो थी पृथ्वीराज रासो है, है ना, जो कि चंद्रवरदाई द्वारा लिखित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी के सर्वप्रथम गीतकार एवं अवहट्ट का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, तो वो हैं विद्यापति। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी भारतीय भाषा में रचित इस्लाम धर्मावलंबी कवि की प्रथम रचना है, तो वो है संदेश रासक, जो कि अब्दुल रहमान ने लिखी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भक्ति का प्रथम प्रवर्तक है, तो भक्ति के प्रथम जो प्रवर्तक थे वो थे रामानुजाचार्य। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हिंदी का सबसे बड़ा महाकाव्य, तो हिंदी का सबसे बड़ा महाकाव्य वो है पद्मावत। अगला क्वेश्चन, भक्ति काल को हिंदी काव्य का स्वर्ण युग किसने घोषित किया था? तो भक्ति बताया था कि भक्ति काल जो है वो हिंदी काव्य का स्वर्ण युग है, ये बताया था जॉर्ज ग्रियर्सन ने, इसको नाम दिया था स्वर्ण युग भक्ति काल को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, महादेवी वर्मा की प्रथम काव्य कृति थी, तो महादेवी वर्मा की जो प्रथम काव्य कृति थी वो थी निहार, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, हिंदी का प्रथम उपन्यास, तो हिंदी का जो प्रथम उपन्यास था वो था परीक्षा गुरु। अगला क्वेश्चन, प्रेमचंद का प्रथम उपन्यास कौन सा था? तो प्रेमचंद का प्रथम उपन्यास जो था वो प्रेमा था, ठीक है। यदि हम बात करें कि प्रेमचंद का अंतिम उपन्यास कौन सा था तो वो था मंगलसूत्र, जो कि अधूरा रह गया था, बाद में उनके बेटे ने उसे पूरा किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये हुआ था नागपुर में 1975 में। बात करें हम कि ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो वो हुआ था मॉरिशस में, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम हिंदी पत्र, तो प्रथम हिंदी पत्र जो था वो था उद्दंड मार्तंड, उद्दंड मार्तंड, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रथम हिंदी दैनिक समाचार पत्र, तो प्रथम हिंदी दैनिक समाचार पत्र यानी कि वो समाचार पत्र जो डेली आना शुरू हुआ था वो कौन सा था? समाचार सुधा वर्षण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम हिंदी वेबसाइट, तो प्रथम हिंदी वेबसाइट जो थी वो थी वेब दुनिया। अगला क्वेश्चन है, प्रथम ज्ञानपीठ पाने वाले व्यक्ति, तो वो थे पंत। अगला क्वेश्चन है, प्रथम महिला ज्ञानपीठ पाने वाली, है ना, मतलब प्रथम महिला कौन थी जिन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, वो थी महादेवी वर्मा। इन्हें नीरजा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। नीरजा एक इनकी रचना है। प्रथम व्यास सम्मान किसे मिला? तो प्रथम व्यास सम्मान जो मिला था डॉक्टर रामविलास शर्मा के लिए मिला था। अगला क्वेश्चन, हिंदी में एमए कराने वाला प्रथम शिक्षण संस्थान है, तो वो दोस्तों बीएचयू यानी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। 1921 में एमए की डिग्री देना इसने शुरू किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का प्रथम व्याकरण ग्रंथ, तो विश्व का प्रथम व्याकरण ग्रंथ जो था वो लिखा था पाणिनि ने, कौन सा था? अष्टाध्यायी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय, तो प्रथम विश्वविद्यालय जो है वो दोस्तों महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय महाराष्ट्र, जो कि वर्धा में पड़ता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हिंदी का प्रथम नाटक, तो हिंदी का प्रथम नाटक है नहुष।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम आत्मकथा किसके द्वारा लिखी गई थी? यानी कि हिंदी की प्रथम आत्मकथा जो लिखी गई थी वो सर्वप्रथम किसने लिखी थी? वो लिखी थी श्याम सुंदर दास ने। यहाँ से दोस्तों आप एक क्वेश्चन और याद रख सकते हैं, प्रथम सूफी कवि कौन था? ठीक है, तो प्रथम सूफी कवि था असाइयत, उसको आप थोड़ा सा याद रख लीजिए। ठीक है, प्रथम सूफी कवि। तो दोस्तों यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे मेरी दृष्टि में, मैंने वो यहाँ पे लिए हैं। ठीक है, वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों उसे तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो लेके आता रहता हूँ। यदि आप हिंदी को अच्छे से समझना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो मेरे चैनल को एक बार ज़रूर विजिट करें दोस्तों। प्लेलिस्ट में जाकर देखें, मैंने हिंदी की कई सारी वीडियो डाले हुए हैं और मैं हिंदी पर लगातार काम कर रहा हूँ, जिससे कि आपकी परीक्षाओं में बहुत ज़्यादा उससे हेल्प हो सकती है। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।